हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
पाँच सौ बेड के साथ फिर शुरू हुआ ब्रह्माकुमारीज मानसरोवर कोविड और आइसोलेशन केंद्र। राजस्थान में तेजी से पैर पसार रहे कोरोना पॉजिटिव मरीजों के इलाज के लिए पाँच सौ बेड वाले ब्रह्माकुमारीज मानसरोवर कोविड तथा आइसोलेशन केंद्र शुरू हो गया है, जिसमें ऑक्सीजन स्तर वाले मरीजों का इलाज प्रारंभ हो गया है। ये पहल ब्रह्माकुमारी संस्थान ने की है। इस शानदार परिसर में वैसे तो आठ सौ बेड है, जिसमें पहले पाँच सौ बेड के साथ प्रारंभ हुआ है। यहाँ आने वाले कोरोना मरीजों को शुद्ध और सात्विक भोजन और नाश्ते की व्यवस्था भी ब्रह्माकुमारी संस्था कर रहा है। कोरोना महामारी से जूझ रहे लोगों के लिए ये राहत भरी खबर है। इस संकट काल में आठ सौ बेड वाला ब्रह्माकुमारी संस्था के मानसरोवर आइसोलेशन एवं कोविड केंद्र में फिलहाल पाँच सौ बेड का शुभारंभ किया गया है, जिसमें चार चिकित्सकों सहित छब्बीस पैरामेडिकल स्टाफ पूरे मरीजों को चौबीस घंटे शिफ्ट वाइज इलाज कर रहे हैं। फिलहाल सौ मरीज हैं। आने वाले दिनों में और भी मरीजों का इलाज होगा। ऑक्सीजन और दवाइयों का सारा खर्च जिला प्रशासन कर रहा है। फिलहाल इस कोविड सेंटर में पचास मरीज ऑक्सीजन पर तथा चौबीस नॉर्मल स्टेज में हैं तथा सात लोगों को डिस्चार्ज किया गया है। जिला कलेक्टर भगवती प्रसाद तथा माउंट आबू उपखंड अधिकारी अभिषेक सुराणा के नेतृत्व में इस कोविड और आइसोलेशन केंद्र की संचालन हो रहा है। यहाँ मरीजों को आध्यात्मिक और स्वच्छ वातावरण में मेडिटेशन के लिए कोरोना प्रभावितों को प्रेरित किया जाता है। गौरतलब है कि पिछले वर्ष जब कोरोना काल आया था तब ब्रह्माकुमारी संस्था इस विशाल बिल्डिंग को प्रशासन को दिया था, जिसमें पूरे वर्ष आने वाले मरीजों को सात्विक और शुद्ध भोजन की व्यवस्था भी ब्रह्माकुमारी संस्था ने किया था। बेहतरीन वातावरण में यहाँ का रिकवरी रेट निन्यानवे दशमलव दो प्रतिशत रहा था, जिसमें तीन हजार मरीज रिकवर हुए थे।
वर्तमान में जो कोविड की सेकेंड लहर चल रही है उसमें पूरे ज़िले में और विशेष रूप में आबूरोड में बहुत बड़ी संख्या में संक्रमित मरीज सामने आए हैं। ऐसी स्थिति में काफ़ी संख्या में ऐसे मरीज़ हैं जिनको ऑक्सीजन की भी आवश्यकता रहती है और बहुत सारी संख्या में ऐसे भी मरीज़ हैं जो बिना ऑक्सीजन के हैं लेकिन उनका ट्रीटमेंट किया जा रहा है। हमारे पास पहले ब्रह्माकुमारी द्वारा दिए हुए दो बिल्डिंग थी, प्रेम निवास और आत्मदर्शन। उनमें जैसे ही कैपेसिटी फुल अप हुई तो हमने इनसे ब्रह्माकुमारी संस्थान के जो संचालक हैं उनसे रिक्वेस्ट की कि हमें पहले वर्ष की भांति ही वापस मानसरोवर की बिल्डिंग दी जाए। उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट को स्वीकार किया और हमें वो मानसरोवर की बिल्डिंग दे दी है।
जागरूक टीवी के लिए आबूरोड से मनोज चौरसिया की रिपोर्ट।